ताबर्ड्स फैमिली तंग आ चुका हूँ अरे हाँ कह तो तुम ठीक ही रहे हो परन्तु क्या करें बे तो समझ में नहीं आ रहा मैं खुद घर में रहे कर बोर हो चुका हूँ जिन्दगी में कुछ भी मज़िदार नहीं हो रहा मानो क्यों न हम कहीं दूर किसी पिकनिक का प्लेन बनाएं और थोड़ा घूम फिर कर आते हैं तुम ठीक कह रहे हो यार परन्तु हमारे पास तो पैसे ही नहीं है तो फिर हम इतनी दूर पिकनिक बनाने और घूमने कैसे जाएंगे सब कुछ ठीक है परन्तु हमारे पास पैसे की कड़की हमेशा से है ये बात तो तुम ठीक कह रहे हो पैसे तो मेरे पास भी बिलकुल नहीं है मेरी भी जेबें बिलकुल खाली है हाँ यार अब देखो ना हमने कहा कहा काम करने की कुछ नहीं की पर हमें काम पर कोई रगता ही नहीं अब ऐसे ही हमारे पास पैसे कहां से आएंगे अरे मानो तुम्हारी मा मीनो चिडिया की तो मिठाई की दुकान है तुम उसके जाकर कुछ पैसे मांगो फिर हम पिक्निक पर चलते हैं हाँ ये आइडिया अच्छा है मैं अपनी मीनो मा के पास जाकर कुछ पैसे मांगता हूँ और तुम भी अपनी पिता के पास जाकर पैसे ले आओ फिर हम दोनों ही पिक्निक पर चलेंगे पिनो चिडिया की अपनी मिठाई की छोटी सी दुकान थी और वहीं बर्जी तोते का अपना मटकों का काम था जिससे वे मटके बनाया करता था मा मेरी बास सुनो मुझे कुछ पैसे चाहिए ओ दरसल मैं अपने दोस्त के साथ कहीं घूमने जाने का सोच रहा हूँ पर अंतु मेरे पास पैसे नहीं है तो क्या तुम मुझे कुछ पैसे दे दोगी थोड़े बहुत क्या बेटा मैं तो तुम्हें काफी सारे पैसे दिना चाहती हूँ पर अंतु हमारी घर के हालाद तो तुम्हारे सामने ही है मिठाय की दुकान सही से नहीं चल रही है काम अच्छा नहीं है पैसे सही से नहीं आ रहे है मा तुम हमेशा से ऐसे ही कहती हो मैंने तुमसे कौन से जादा पैसे मांग लिए बस कुछ पैसे ही तो मांगे है तुम हमेशा मुझे मना कर देती हो और दोस्तों के सामने मेरी हमेशा बिज़ती हो जाती है ऐसी बात नहीं है बेटा, तुम्हारे पिता के जाने के बात, मैं इस मिठाई की दुकान को ठीक तरीके से चला नहीं पा रही हूँ, बस इसी वज़से हमें पैसों की कमी है हाँ, तुम ठीक कह रही हो, जब तक पिता जी थे, सब कुछ ठीक था, मुझे किसी चीज़ की कोई भी कमी नहीं होती थी, पर अन्तु जब से पिता जी गए है, मुझे हर चीज़ की कमी होती है मानोचिडा पैसे ना मिलने की वज़से काफी उदास था, फिर वे उदास होता हुआ, अपने दोस्त तुन्टुन के पास जाता है मेरी मानने तु मुझे पैसे नहीं दिये, हमारा मिठाई का काम ठीक नहीं चल रहा, इसलिए माँ के पास पैसे नहीं है अरे हाँ तुम ठीक कह रहे हो मेरे पिता से भी मेने पैसे मांगे परन्तू उन्होंने भी मना कर दिया हमारा काम भी कुछ ज़्यादा खास नहीं चल रहा ये पैसों की कमी यार बहुत हो गई है हाँ काश हमारे पास अभी कुछ काम होता तो हमें पैसों की कमी बिलकुल नहीं होती मानो इस समय तो अब बस गुरू जी ही हमारी मदद कर सकते हैं हमें उनके पास जाना चाहिए हाँ तुम ठीक कह रहे हो चलो हम गुरू जी के पास चलते हैं वे हमारे मसले का कोई ना कोई हल जरूर बताएंगे दोनों ही पक्षी उनलो गुरू जी के घर के पास पहुँचते हैं और दर्वाजे पे दस्टक देने लगते हैं कुछ समय में दर्वाजा खुलता है और वे दोनों घर के अंदर आ जाते हैं गुरू जी आप तो हमारे शिक्षक हैं आपने हमेशा हमारी मदद की है हम जहां भी काम मांगने जाते हैं, हमें कोई भी काम नहीं देता, हमें तो कहीं भी काम नहीं मिल रहा है। बच्चों, तुम्हें तो काम मांगने जाने की मिलकुल भी जरूरत है ही नहीं, तुम्हारे माता पिता का तो खोद इतना अच्छा काम है। अगर तुम दिहान लगा कर अपने माता पिता का काम आगे बढ़ाओ, तो तुम्हारे पास पैसे ही पैसे होँगे, और तुम्हें किसी चीज़ की चिंता नहीं होगी! क्या हम अपने माता पिता का काम आगे बढ़ाएं हाँ तुम्हें अपने माता पिता का काम आगे बढ़ाना चाहिए अब वो तुम्हारी अकल है कि तुम उस काम को कितने अच्छे तरीके से करते हो तुम्हारे माता पिता ने भी अपने समय में काफी मेनत करी है और अब तुम्हारा समय है तो मैं भी मेनाद करनी होगी दोनों ही पक्षियों के बात तो समझ में आ जाती है परन्तु वे दोनों ही अब सोच में पड़ गए थे कि अपने माता पिता काम आगे केसे बढ़ाया जाए तभी मानों चिड़े को एक अच्छा उपाय सूचता है अरे टुन्टुन मैंने सोच लिया है के हमें क्या करना है हम अपने माता पिता काम केसे आगे बढ़ा सकते हैं तुम बस कल कुछ मटके बना कर मेरी मा की मिठाई की दुकान पर ले आना शुबा होने पर टुन-टुन विश सारे मटके अपनी सैकल पर रखकर मानों चिड़े के पास ले आता है जहां मानों चिड़ा मिठाई की दुकान पर अपनी माके साथ उसका इंतिजार कर रहा था मा अपसे आप घर पचा कर सुकून से आराम कीजिए अपसे ये सारा काम हम दोनों दोस्त देखेंगे और ये काम काफी हद तक अच्छा कर देंगे ऐसे मानो चिडा मीनो चिडिया को घर भिश देता है आरे मानो तुम ये क्या मट का जलेबी क्या कर रहे हो मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा तुमने मुझे मट के मंगा लिए और यहां तुमने जलेबिया बना के रखी है क्योंकि हम मट का जलेबी बनाने वाले हैं तुम जो मट के लाए हो इनमें हम थोड़ा सा दूर डालेंगे और फिर जलेबिया डाल कर सवी पक्षियों को ये मटका जलेबी दे देंगे अरे वह ये तो कुछ नया आइटम बन जाएगा काश ये सवी पक्षियों को बहुत ज्यादा पसंद आएं ऐसा सोचकर कुछ इस समय में वे दोन पक्षी मिल कर मटका जलेबी मटकों के अंदर तयार कर देते हैं ऐसे ही कुछी देर में इतना आकरशित और अनोखा नाम सुनकर काफि सारे पक्षियों की उनकी दुकान पर लाइन लग जाती है सभी पक्षी मटका जलेबी खाना चाहते थे के आखिरिये क्या चीज़ है काफि सारे पक्षी ऐसे उनसे मटका जलेबी लेकर खाते हैं और उन्हें वे मटका जलेबी काफि ज्यादा पसंद आती है अरे वाह ये मटका जलेबी तो बहुत ही स्यादा स्वादिश थे मैं तो दो प्याले खाऊंगी हरे तुम तो सिर्फ दो प्याले खाओगी परन्तु मुझे तो चार प्याले खाने है ये मत का जलेवी बहुत ज्यादा आला है ऐसे उन दोनों पक्षियों की मेनत और लगन और गुरुजी की सीख से उन दोनों का कारवार काफी ज्यादा अच्छा चल जाता है उन दोनों के पस अब रोजना काफी सारे पैसे खटे हो जाते थे वे दोनों पक्षिय अब काफी जिम्मेदार भी हो गए थे वे दोनों अब अपने माता पिता का काफी ख्याल लखने लगे थे तो दोस्तों इस कहानी से हमें पिरना मिलती है कि मेहनत और लगन से हम जो भी काम शुरू करते हैं उसमें हमें सफलता जरूर मिलती है दूर किसी जंगल में एक मीनो चुरिया रहती थी वो बहुत अच्छी चुरिया थी वो बहुत महंती चुरिया थी उसका पती कुछ दिन पहले एक हाथसे में मर गया था मेनो जुडिया अब गोंसे में अकेले ही रहती थी और उसका अंडा था जिसमें से कुछ दिनों तक बच्चा निकलने वाला था लेकिन अब मेनो जुडिया की सहत बहुत खराब थी ऐसे ही वो एक दिन डॉक्टर के पास जाती है डॉक्टर जी मेरी सहत ठीक नहीं है मुझे हर समय चकर ही आते रहते हैं आप मुझे कोई दवा दे दे जिससे मैं ठीक हो जाओं मेनो तुम्हारे इस मर्ज की दवा मेरे पास नहीं है और मुझे लगता है शायद किसी के पास नहो इस मर्ज का कोई अलाज नहीं है मुझे लगता है अब तुम ज्यादा अर्चे तक जिन्दा नहीं रहोगी तुम बस आराम करो बुल बुल डॉक्टर जी ऐसा ना कहे मैं अगर अकेली होती तो मरने से कभी ना दखती लेकिन मेरा एक अंदा भी है जिसमें से बच्चा निकलने वाला है आप पलीज मुझे कोई तो दवा दे दे बस मेरा बच्चा बढ़ा हो जाए फिर मैं मर भी गई तो मेरा बच्चा तो इस काबल होगा कि खुद से अपनी जिन्दगी जी सके चिडिया मैं तुम्हें कैसे कोई दवा दे दूँ मैं जो भी तुम्हें दवा दूँगी तुम्हारा मर्ज काम होने की बज़ाए बढ़ेगा और फिर चिडिया निराश होकर वहां से चली जाती है चिडिया अपने गोंसे में गुमसमसी होकर बैट जाती है अब मैं क्या करूँ मेरे अंडे का क्या होगा अगर मैं मर गई तो मुझे अपने अंडे को किसी को दे देना चाहिए जो मेरे बच्चे का दिहान रख सके लेकिन ऐसा कौन होगा जो मेरे बच्चे का दिहान रख सके मैं ऐसा करती हूँ के कव्वे के पास चाती हूँ मैं भी तो बहुत बारुस के काम आई हूँ, वो मेरी मदद जरूर करेगा और फिर मीनो जड़िया कालो कवे की तरफ चली जाती है कवे भीया, शायद मैं अब ज्यादा समय तक जिंदा न रह सकूँ, मुझ पर एक दिया करो मीनो, तुम बिमार हो, ठीक हो जाओगी, पक्षी बिमार होते ही रहते हैं, लेकिन क्या काम है तुम्हे मुझ से कवे भीया, ये मेरा अंदा है, इसमें से कुछ दिनों में बच्चा निकलने ही वाला है आप लीज मेरा अंदा अपने पास रख लो, अगर मैं मर गई, तो मेरे छोटे से मसून बच्चे का क्या बनेगा ना बाबा ना, अगर कोई और काम होता, तो शायद मैं मान ही जाती, इतनी बड़ी जुम्हेदारी हम नहीं ले सकते मेरे तो अपने अंदे से बच्चा निकलने वाला है, वैसे भी तोटे के साथ तुमारे अच्छे संबंध है, तुम ये अंदा तोटे को ही दे दो, और फिर मीनुचडिया वहां से निराश होकर वापिस चली जाती है चमखिलो, क्या था अगर तुम मान जाती, कोई तो अच्छा काम कर लो जो अपने अंदे की रक्षा कर रही हूँ, अच्छा काम ही कर रही हूँ, मुझे से नहीं होती किसी और के अंदे की रक्षा मीनुचडिया सीधी तोटे के पास जाती है तोते भेया मेरा ये अंडा तुम अपने घौशे में रख लो मैं बहुत बिमार हूँ मेरा कुछ पता नहीं मैं कम मज़ जाओ मीनू तुम तो जानती हो मैं अकेला ही रहता हूँ भोजन को भी जाना होता है भला मैं कैसे रक्षा कर सकता हूँ इस मासूम अंडे की तुम ऐसे करो कबूतर के पाँचो वो तुम्हारी मदद जरूर करतेगा और फिर चिडिया निराशो कर कबूतर की तरफ चली जाती है लेकिन कबूतर भी चिडिया का अंडा अपने पास नहीं रखता और फिर ऐसे मीनू चिडिया वापिस अपने खोंसले में चली जाती है और फिर ऐसे ही रात हो जाती है कालू जी अब तुम ना मेरे लिए अच्छा सा भोजन लाया करो सारा दिन अंडे पर बैठ बैठ कर बहुत कमजोर होगी हूँ मैं जिस दिन से तुमने अंडा दिया है मेरे हिसे का भोजन भी तुम ही तुका रही हो कमजोर कैसे हो रही हो तुम मुझे तो उस चिडिया पर बहुत दिया आ रही है चमकीलो सारी उमर चिडिया का भोजन चुरा चुरा कर खाया है हमने अगर मुझे तुम्हारा डर ना होता तो मैं मीनू चुडिया से उसका अंडा ले लेता अगर इतने ही दिया आ रही है तो चुडिया के पास ही चले जाओ तुम और फिर बातें करते करते वो सो जाते हैं लेकिन जैसे ही चमकीलो सोती है कालू कववा चुपके से मीनो चुडिया की तरफ चला जाता है और जैसे ही कालू कववा मीनो चुडिया के गोंसले में पहुंचता है चुडिया तो मरी पड़ी थी कववा ये देखकर रोने लग जाता है चुडिया तुम क्यों छोड़ कर चली गई हमें मीनो चुडिया तुम तो चली गई लेकिन मैं अब तुम्हारे अंडे की रक्षा जरूर करूँगा और तुम्हारे अंडे से निकलने वाले बच्चे को अच्छे से पालू पोसूँगा और फिर कालू कव्वा मीनो जुडिया का अंदा उठा कर वापिस चला जाता है चमकीलो कव्वी तो गहरी नीन सोई होती है कालू कव्वा चुपके से अंदा अपने अंदे के पास ही रख देता है और सो जाता है और फिर सुभा हो जाती है लेकिन कालू कवा अभी तक सोया हुआ था ओए कालू, ओए कालू, उठो, दूसरा अंडा क्या तुमने दे दिया उठो जल्दी से कालू और कालू कवा तुरुत उठकर बैठ चाता है और वो अपने मन में ऐसे सोचता है अगर मैंने चमकीलो को इस अंडे के बारे में बताया तो चमकीलो तो मुझे छोड़ेगी नहीं चमकीलो, ये तो बहुत खुशी की बात है तुमने ही दिया होगा ये अंडा भी उठाओ और फैंको इस अंडे को गोंसले से बाहिर मुझे सब पता है तुम्हारी चलाकियों का तुमने मीनों का अंडा लाकर रखा होगा हाँ रखा है, हर समय मुझे ही ड्राती रहती हो आखर पती हूँ तुम्हारा जराबी इज़द नहीं करती हो तुम मेरी चमकीलो जैसे ही अंडे को उठाकर फैंकने लगती है तो वो कहती है कौन सा अंडा है चुडिया का मुझे क्या पता, साथ साथ ही तो बड़े हैं तुम खुद ही देख लो वो दोनों अंडे एक जैसे ही थे इसलिए चमकीलो तो पहचान ही नहीं पा रही थी किचुडिया का अंडा कौन सा है और फिर कालू कवा वहां से चला जाता है अब मुझे इन दोनों अंडों की ही रक्षा करना होगी मुझे तो पता ही नहीं चल रहा कि मेरा कौन सा अंडा है आज तो कवा कुछ ज़्यादा ही मिहनत कर रहा था किसी तरीके से चमकीलो को अच्छे से अच्छा भोजला कर दे जिससे वो खुश हो जाए और फिर कालू को चमकीलो का मंद पसंद फल अमरूद मिल जाता है कालू वो अमरूद लेकर अपने घर की तरफ चल देता है चमकिलो देखो मैं क्या लाया हूँ तुम्हारे लिए हाई अमरूद मेरा तो आज अमरूद खाने को बहुत मन कर रहा था वैसे तुमने उपाए अच्छा ढूंडा मीनों का अंडा लाने का ऐसे तो तुम मान नहीं रही थी मुझे भी कालू गहते हैं मेरे जैसा दिमाग किसी का नहीं अच्छा ठीक है अब मैं इन दोनों अंडों की ही रक्षा करूंगी लेकिन तुम शाम होते ही भोजन लेकर वापिस आ जाया करो रोज एक चीला कर चक्कर लगाती है कों से के तुम चिंता ना करो काल से मैं शाम से पहले ही आ जाया करूंगा और फिर ऐसे ही तिन और रात गुजरते गे और फिर एक सुभा चमकीलो के एक अंडे से बच्चा पाहिराता है और वो छिडिया का बच्चा था चमकीलो जल्दी से उस बच्चे को अपने पंखों में चुपा लेती है चमकीलो कितना सुदर है ये बच्चा कालू जी सच पूछो तो मुझे भी बहुत ज़्यादा प्यार हो गया है इस बच्चे से मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे ये बच्चा मेरे अपने अंडे से ही निकला है अब तुम जल्दी से भोजन ले ओ मुझे ऐसा लग रहा है कि शाम तक हमारा दूसरा बच्चा भी अंडे से निकलाएगा और फिर कालू कव्वा भोजन की तलाश में चला जाता है कालू कव्वे को एक पेर पर तोता बैठा दिखाई देता है और कव्वा उसके पास जाकर बैठ जाता है कालू मीनू जुड़िया तो मर गी लेकिन मुझे एक बात का बहुत अफसोस है क्या बात है तोते मुझे भी तुम बहुत निराश लग रहे हो मीनू मेरे पास अपना अंड़ लेकर आई थी कि मैं उसके अंड़े को अपने पास रख लूँ लेकिन मैंने उसके मदद नहीं की बस यही बात मुझे हर समय परिशान करती रहती है तोते जैसे बी की लेकिन मैंने चुड़िया की मदद की थी और मैंने वो अंड़ा अपने घोंसले में रख लिया था क्या सच में कवेग? हाँ, आज तो उस अंड़े से एक छोटा सा बच्चा भी निकल आया है तुम मेरे साथ जाकर देख सकते हो ये संकर तोता बहुत खुश हो जाता है तो फिर चले मुझे चल्जे से देखना है उस चुड़िया के बचे को मुझे अभी भोजन भी तलाश करना है थोड़ी देर लुक जाओ तुम भोजन के चिंता ना करो ये देखो मेरे पस फल है ये तुम भी खा लेना और वो बच्चा भी यही खा लेगा तोता और कवा वहां से चले जाते हैं वो जैसे ही गोंसे में पहुंचते हैं तो कालू को तो एक और भी खुशी मिलती है क्योंके आज उसका अपना बच्चा भी अंडे से निकल आया था कालू देखो हमारा बच्चा कितना सुन्दर है बिल्कुल मेरे जैसा ही लग रहा है वो सब बहुत खुश थे कालू और चुमकी लोग मैं हर रोज शाम को फाल दे जाया करूंगा तुम्हारे लिए और इस चुडिया के बच्चे के लिए शायद ऐसे ही मेरे मन को थोड़ी शानती मिले और आप तोनों ने बहुत अच्चा किया जो रक्षा के उस चुडिया के अंडे की और फिर ऐसे तोता अपने घर चला जाता है गोरी और कालू उस चुडिया के बच्चे का अपने बच्चे की तरहा ही प्यार करते हैं और बाकी बक्षी भी उस बचे का बहुत प्यार करते हैं और हर रोज तरहां तरहां के फल उसके लिए ले कर आते हैं अब तो चमकीलो कवी और कालो कवा कुछ ज़्यादा ही खुश थे